दोस्तों, आज मैं बात करूंगा देश के सबसे बड़े बैंक भारतीय स्टेट बैंक यानी कि एसबीआई के बारे में। एसबीआई में आधार UPI कब तक आएगा, इसका लाखों कस्टमरों का इंतजार है। लाखों कस्टमर इंतजार कर रहे हैं कि आखिर एसबीआई में आधार UPI का फीचर्स कब तक आएगा। बहुत सारे बैंक है जिनमें आधार UPI का फीचर्स आ गया है, बहुत सारे सरकारी बैंक है, बहुत सारे प्राइवेट बैंक है जिन बैंकों में आधार UPI का फीचर्स आ गया है, लेकिन एक एसबीआई ऐसा बैंक है जिसमें अभी तक आधार UPI का फीचर्स नहीं आया। आखिर इसमें आधार UPI का फीचर्स आएगा या नहीं आएगा, इसकी जानकारी मैं दे दूंगा आपको इस वीडियो में। आप लोग देख रहे हैं पेटीएम पेमेंट बैंक में आधार UPI का फीचर्स आ गया, जियो पेमेंट बैंक में आ गया। वैसे इस बैंक में नहीं आता तो कोई दिक्कत नहीं होगा होता, क्योंकि यह ऑनलाइन सेविंग अकाउंट है। जैसे ऑनलाइन अकाउंट क्रिएट किया जाता है, वर्चुअल डेबिट कार्ड आपको मिल जाता है, जिससे आप आधार UPI नहीं डायरेक्ट UPI पिन जनरेट कर सकते हैं। लेकिन इसमें भी आधार UPI का फीचर्स आ गया है। आपको बता दें, इस बैंक में नहीं भी आता तो कोई दिक्कत नहीं होगा। देश के बहुत सारे बैंक हैं जिसमें आधार UPI का फीचर्स बहुत तेज़ी से लागू किया जा रहा है और बहुत सारे ऐसे बैंक हैं जिसमें लागू हो गया। आप लोग देखेंगे कि सैकड़ों ऐसे बैंक हैं जिसमें बहुत सारे फीचर्स आ गई है, लेकिन एसबीआई एक ऐसा बैंक है जिसमें आधार UPI का फीचर्स अभी तक नहीं लागू हुआ। आखिर कस्टमर का बहुत ज़्यादा डिमांड है कि एसबीआई में आधार UPI का फीचर्स कब तक आएगा। यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं देश के सबसे बड़े बैंक यानी कि स्टेट बैंक में अभी तक नहीं आया। सबसे ज़्यादा खाताधारी एसबीआई में है, जिसका इंतजार कर रहे हैं कि आधार UPI का फीचर्स जल्द आएगा, लेकिन अभी तक नहीं आया। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि बहुत जल्दी आधार UPI का फीचर्स SBI bank में भी लागू कर दिया जाएगा। दोस्तों, अगर आपका भी एसबीआई में खाता है तो हमें कमेंट करके बताइए कि आधार UPI का फीचर्स एसबीआई में आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास अभी तक डेबिट कार्ड नहीं है, तो वो लोग को बहुत फायदा होता अगर आधार UPI का फीचर्स आ जाता तो।